अभी तक मैंने habits यानि आदतों के बारे में बहुत सारी वीडियोज बनाये हैं और उन सभी को आपने बहुत पसंद किया है और कई लोगों ने इन आदतों से अपने जिनगी को बदली है मैं चाहता हूँ कि आप अच्छी आदते अपना कर अपने life में आगे बढ़ें और अपने साथ दूसरों को भी आगे बढ़ाएं इस दुनिया में कुछ भी चीज पाना है तो उसके लिए तीन चीज़े चाहिए पहला आपको hard work करना चाहिए दूसरा अपने काम पर विश्व मास होना चाहिए और तीसरा माँ तो कुण बात ये है कि हमेशा discipline या अच्छी आदतों के साथ चलना चाहिए अब्दुलकराम सहाब को सफल खिशने बनाया उनकी अच्छी आदतों नहीं स्वामे वेकनन जी विश्व प्रसिद्ध के हुए अपने तेज और अपने अच्छ आदतों से ऐलाउन मस्क की सफलता के पीछी उनकी आदते हैं जिसमें वो हर मिनट को कितने समझदारी से इस्तिमाल करते हैं मैं आपको सिफ कुछ एक्जामपल दे रहा हूँ सज बात तो ये है कि किसी भी सफल या असफल इंसान के पीछे एक ही बात होती है उनकी आदते अ एक बार कुछ अलग और कुछ बहतरीन आदतों के बारे में बात करेंगे। इन आदतों को मात्र 21 दिन खुद पर अपलाई करना है। उसके बाद ये आपकी आदते बन जाएंगी। आपको फोर्श नहीं करना पड़ेगा। मैं आपसे बादा करता हूँ कि अगर आप इमानदारी से इन आदतों को जीवन में अपनाते हैं तो आपकी लाइफ पूरी तरह से चेंज हो जाएगी। अगर आप कहीं पर जॉब इंटर्यू के लिए जाती हो और वहाँ पर आपको ये पूछा जाए कि आपको क्या काम आता है तो क्या आप ये कहेंगी कि आपने B.A.C. किया है, M.C. किया है, B.A.M.A. किया है या B.C. कॉम, M.C. किया है। सिर्फ डिगरी दीखाने से छोटी मोटी नौकरी तो मिल ही जाती है। अगर आपको बेश्ट सैलरी वाले जॉब चाहिए, अगर आपको एक अच्छी नौकरी चाहिए, तो आपके अंदर कोई स्कील होनी चाहिए, क्योंकि स्कील के बिना कोई भी जॉब में नहीं रखता ह आजकल जादतार experience वाले को ही जॉब में रखते हैं। पढ़ाय के साथ साथ computer में data entry कैसी करनी है, presentation कैसे बनाना है, किसी भी चीज का लिष्ट कैसे तयार करना है, वगेरा वगेरा जो भी काम सिखने लायक होती है उस काम को सिखते रहना चाहिए, जिससे आपका knowledge बढ़ेगा और उस काम में experience भी बढ़ेगा, किसी काम में knowledge आपको छोटी उम्र में सफल बना सकती है, क्योंकि degree से ज़्यादा जरूरी होती है knowledge और skill, अगर आपके पास सिर्फ degree है, काम का knowledge नहीं है और आपके पास कोई बहतर skill नहीं है, तो आप काम की तलास में भढ़कते रहेंगे, हर पन में सफल बनाएंगी, नमबर टू, work more and talk less, हमारी energy तीन तरह से खर्च होती है, एक सोचने से, दूसरा बोलने से, और तीसरा काम करने से, maximum लोग अपनी ज़्यादा तर energy बोलने में गमा देते हैं, और काम ठीक से नहीं करते हैं, या करना ही नहीं चाहते हैं, कई लोग ब बहुत मेहनत करनी है, बहुत पढ़ाई करनी है, और टॉप करना है, तो तूरंत अपनी लक्ष को प्राप्त करने के लिए मेहनत करना इस्टार्ट कर देना होगा, आपको बहुत पैसर कमाना है, आपको अमीर आदमी बनना होगा, तो आपको दूसरों को बताने की जरूरत दूसरों को बार-बार बताने की जरूरत नहीं, आप खुद ये कर सकते हैं, लोग सुनना नहीं बलकि देखना पसंद करते हैं, आप दिखा दो लोगों को कि आप क्या कर सकते हो, किसी और के सामने ज्यादा कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, आपको अपनी एनरजी, अपने क पढ़ाय में देना चाहिए अपने काम की सुरुआत्स सकरात्मक उड़ जब के साथ करें कई बार इस्टुडेंट्स पढ़ाय की सुरुआत कुछ इस तरह से करते हैं अरे यार बहुत सारा पढ़ना है अरे यार बहुत सारा लिखना है मेरा तो दिमाग ही खराब होया मुझे तो कुछ भी नहीं आ रहा है मैं क्या करूं बिलकुल इसी तरह कोई आफिस वर्क करने वाला हो या कोई और काम वे सभी काम को बोष समझ कर पहले उसके लिए अपसोस करते हैं अपने काम के बारे में या पढ़ाय के बारे में जाने अन जाने में बुरा भला सोचते रहते ह और इसी का रिजल्ट आपको ये मिलता है कि उस काम में आपका मन बिलकुल नहीं लगता और आप उसमें हमेशा असफल रहते हैं सोचो अगर काम की सुरुआत ही खराब तरीके से होगी तो उस काम का अंध किस तरह से होगा बहुत ही बेकार होगा दोस्तो किसी भी काम की सुरुआत पॉजिटिव सोच पॉजिटिव उड़जा के साथ करने चाहिए तब भी उसमें सफलता मिलती है जो काम करना संभव लगता है उसे करने के लिए ताकत की जरुवत होती है और अगर किसी काम को करना असंभव लगे तो उस काम को करने के ल पॉजिटिव वाइप्स के सांथ करें तो दोस्तों ये थे आपके लिए तीन आदते इन तीन आदतों को जरूर अपनाए और 21 दिने से ड्राइज जरूर करें ये आपके लाइफ में बहुत ही बेहतर साबित होगी कौन सी आदत आपको पसंद है हमें कमेंड बॉक्स में कोड़ करता हूँ जै हिंग जै भारत